पून रूप से अनुशासन वही है इसके लिए प्रेत्र नहीं करना पड़ अनुशासन एक ऐसी आंत्रे कवस्था है जो व्यक्ति के स्वभाव का उसके संसकार का भाव बन जाने है जो अनुशासन एक कार्व प्रतीत नहीं होता है इसे पून किये जाने के आवश्यक्ता हो उसी प्रकार जैसे स्वास लेना के प्रक्रिया है जो निरंदर चलती रहती उसके लिए प्रयास नहीं करना पड़ता अपे तो मन में उत्पन्न होने वाला लोग रहिंकार और मैं तुकांशा है जो भी इन तीन भावों के अधीन हुआ है और सुर्थ जब तक ये तीनों आवगों इस संसार में रहेंगे संसार पे कोई ना कोई संकत बन रहता रहेंगा संसार में इतना नहीं होगी समानता नहीं हो संसार पे भाजित रहेंगे अंद होगा